मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा और तुम यहाँ हो, नाराज़ से लग रहे हो।
मैं Computer के बारे में पढ़ रहा था, पढ़ी हुई जानकारी याद रखने की कोशिश कर रहा था, पर नहीं रख पाया। और इस यंत्र को देखो, ये सब कैसे याद रखता है?
ऐसी बात नहीं है Miri, तुम्हें मेरी सालगिरह याद रहती है और तो और तुम बॉस्को को परेशान करने के नए नए तरीके ढूंढते हो। वास्तव में मैंने देखे हुए चूहों में तुम तो सबसे चतुर हो।
यह कहने के लिए धन्यवाद Tiri, पर वास्तव में उस Computer के पास बड़ी ज़बरदस्त स्मरण शक्ति है जो मेरे पास बिल्कुल नहीं है।
फिर Miri, शायद मुझे तुम्हें Computer के स्मरण शक्ति की सीमाएँ बतानी होगी और उसके लिए वो कैसे काम करती है ये पहले बताना होगा।
ठीक है।
देखो Miri, इस चमकदार डिस्क को प्लेटर कहते हैं। नहीं Miri, इन्हें छुओ भी मत, ये सारे भाग बड़े नाजुक है। ये मैंने सिर्फ़ तुम्हें दिखाने के लिए खोला है, वरना इन्हें छूना भी नहीं चाहिए।
माफ़ करो Tiri, मुझे पता नहीं था।
देखो Miri, इस चीज़ को हेड कहा जाता है और ये शून्य दशमलव शून्य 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 एक इंच की मोटी हवा के कुशन पर होता है। बस तुम्हें बताने के लिए।
आ, दर्द हुआ।
ये तुम्हारा बाल है, ये धूलिकन है, ये तुम्हारे उंगली के निशान का आकार है और ये धुएँ का कण है और ये है हेड और प्लेटर के बीच का अंतर।
मतलब एक छोटा सा धुएँ का कण भी Hard Disk को नुकसान पहुंचाता है।
बिल्कुल Miri, और जब यही हेड अगर प्लेटर या अन्य किसी कठिन कण के संपर्क में आता है तब उसे हेड क्रैश कहते हैं।
ठीक है Tiri, मैं सावधान रहूँगा, पर ये चीज़ इतना सारा डेटा कैसे संग्रहित करती है?
तुम्हें बाइनरी याद है?
हाँ, Computer को सारा डेटा शून्य और एक के रूप में समझता है।
हम्म, और शून्य प्रतिनिधित्व करता है ऋणात्मक प्रभार का और एक सकारात्मक प्रभार का, मतलब तीन संख्या के लिए आठ प्रभार की ज़रूरत है।
समझ गया।
फिर ये सारा डेटा Hard Disk पर ट्रैक, सेक्टर और सिलेंडर में संग्रहित होता है और संगठित होता है।
अब ये क्या है?
ट्रैक मतलब पुराने एलपी रिकॉर्ड के जैसे गाढ़े चक्रों की रिंग होती है, पर उनमें कोई दिखाई देने वाली लीक नहीं होती। फिर ऐसा हर एक ट्रैक वर्गों में विभाजित होता है जिन्हें सेक्टर कहते हैं। और जैसे कि यहाँ बहुत सारे प्लेटरों का ढेर लगा होता है, सिलेंडर डेटा का वह ऊपर आधार वर्ग होता है जो एक ही ट्रैक पर होने वाले हर प्लेटर का प्रतिनिधित्व करता है।
और ये सारी डिस्कें बहुत ही तेजी से घूमती होगी, है ना?
हाँ Tiri, वे एक मिनट में 7200 बार घूमती है। और भी तेज Miri, एक मिनट में 15000 बार घूमने वाली भी डिस्क होती है।
बाप रे, ये तो बड़ा ही तेज है। लेकिन Hard Disk अगर इतनी नाजुक होती है तो बड़े-बड़े कंपनी और कार्यालयों में डेटा सुरक्षित कैसे रखती है?
वे RAID RAID का इस्तेमाल करते हैं।
मतलब डेटा के लिए वे लश्कर की तरह डिस्क पर छापा मारते हैं?
नहीं Miri, RAID मतलब
Redundant arrays of inexpensive disk.
इसमें ऐसी बहुत सारी Hard Disk एक यंत्र में एक साथ बटोरी जाती है।
अच्छा, शायद संपूर्ण भंडारण क्षमता बढ़ाकर हम एक साथ उन तक पहुंच सकते हैं।
हाँ, पर इतना ही नहीं, वे जिस क्रम में रखी जाती है उसके अनुसार कोई एक से पचास प्रतिशत तक का डेटा भी ध्वस्त हो जाए तो भी वह सारा डेटा सुरक्षित रख सकती है।
बहुत बढ़िया। पर जब Computer हार्ड ड्राइव कैसे काम करता है ये मुझे पता है, तो मैं और भी दुखी हूँ, क्योंकि वे सिर्फ डेटा संग्रहित ही नहीं करती बल्कि डेटा नष्ट होने पर वापस भी पा सकती है।
पर Computer का मस्तिष्क गाने लिखना या बॉस्को को परेशान करने के नए तरीके ढूंढना ऐसे सृजनशील काम नहीं कर सकता। Computer सिर्फ और सिर्फ डेटा संग्रहित कर सकता है और उसी को बार-बार इस्तेमाल कर सकता है।
हाँ, ये बात तो सही है। अब मुझे उस बिल्ली को तंग करने का कोई नया तरीका ढूंढना है। धन्यवाद Tiri, अब मैं बेहतर महसूस कर रहा हूँ। मैं आ रहा हूँ बॉस्को।